जी हालो नमस्कार स्वागत एक बार फिर से आप सभी का आपकी ही अपने हरियाना मौसम समाचार के इस वीडियो में जया है आप जाने के अपने सहे अपने गाउं अपने कजबे की मौसम की ताज़ा रिपोर्ट अगर आप हरियाना के किसी भी जिले से इस वीडियो को देख तो वीडियो पर एक प्रास लाइक करें ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को सेयर जिरूर करें अगर आप हरियाना जिरे की मौसम की ताज़ा अपडेट पाना चाहते हैं तो प्लीज टी आर ने उचको सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को प्रेस कर लें थाकि आने वाली से आस्मान से आग बरस रही है यह सिल्सला सनिवार को भी जारी रहा सुबह नो बजे हालात यह थी कि धूब में जलन मैसूस हो रही थी अधिक्तम तापमान 24.9 दो डिगरी और नियूंतम तापमान 27 जडी सेल्सियस डर्ज किया गया मौसम बाग के अनुसार अगले साथ दिनों तक गर्मी से रहात मिलने के कोई आसार नहीं बन रही है इस दोरान धूल बरी हवाय चलने की संभावना बन रही है पर्षिम भी छोपके असार और नौतपा का असर कम हो गया था नौतपा के सुरू के तीन दिन तापमान सामान से 5 जडी कम रहा तीस मई से दोनों सिस्टमी मौसम का मिस्ट सिस्टम का असर कम होने लगा विंड पैटन भी बदल गया दच्रपस्वी हवाएं चलने लगी राजस्तियंग की ओर से आ रही है ह मौसम का मिजाद ही बजल दिया इससे दिन और रात का तापमान बाढ़ने लगा गुरुवार को दिन का तापमान 44 जिगरी पर आ गया सनुवार को दिक्तम तापमान 44 दिसम्लों दो डिरी तक पहुंच गया वरिष्ट मौसम बिग्यानेवा के डीपी दुबे ने बताया कि किसी भी मौसमी सिस्टम के एक्टिव नहीं होने के कारण 10 जून तक मौसम खुसक रहेगा दिन और रात का तापमान साम इसते रह सकता है बीच बीच में आंधिवा दूर बड़ी हमाएं भी चल सकती है जिया ये थी हरियाना से जुड़ी मौसम की ताज़ा अपडेट में अगले वीडियो में तक तक टी आर नीश के साथ बने रहेगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइगन को प्रेस कर लिजेगा ताकि यानवारी सभी लेटेश वीडियो सबसे पहले में जिया जाएंद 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 भरत